Namskar dosto, मैं हयात मोहम्मद टेक्निकल जन channel में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं कुछ ऐसे smartphone के बारे में बताऊंगा जो जनवरी 2022 में लॉन्च होने वाले हैं। सबसे पहले खबर निकल के आ रही oppo की तरफ से। oppo के दो मोबाइल लॉन्च होने वाले हैं। पहला है एफ ट्वेंटी वन और दूसरा है F twenty one pro. F series के फ़ोन oppo के बहुत ही पॉपुलर होते हैं इंडिया में। इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें एमोलेड डिस्प्ले होने वाली है जो पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ आने वाला है। अभी तक इसका पूरा डिटेल कंफर्म नहीं है, लेकिन उम्मीद लगाई जा रही है कि लगभग बीस इक्कीस हज़ार के प्राइस में यह लॉन्च हो जाएगा। दूसरी लीक्स निकल के आई है vivo की तरफ से। vivo के दो smartphone जनवरी माह के एंड तक लॉन्च हो सकता है। इसमें vivo ट्वेंटी थ्री और vivo V twenty three pro दो सेट लॉन्च हो सकते हैं। इसका भी डिटेल अभी पूरी तरह से नहीं सामने आया है, लेकिन उम्मीद लगाया जा रहा है कि यह सुपर एमोलेड डिस्प्ले और पैंतालीस सौ एम एच बैटरी के साथ आएगा। इसकी प्राइस लगभग बीस से तेईस हज़ार रुपये के आसपास होने वाली है। ये जनवरी के एंड तक लॉन्च हो सकता है। इसकी डिज़ाइन बहुत ही गजब की डिज़ाइन दिया गया है। पीछे का पैनल कलर चेंज पैनल दिया गया है। देखने में इसका लुक तो बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। अगर इसी प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा तो इंडिया में धूम मचा देगा। अगली खबर आ रही है oneplus की तरफ से। oneplus भी पीछे नहीं होने वाला है। यह भी जनवरी के माह के एंड तक एक से दो मोबाइल लॉन्च कर सकता है। पहली मोबाइल लॉन्च हो सकता है oneplus की तरफ से oneplus Nord two C E five G. इसकी डिस्प्ले की बात करें तो इसमें सिक्स पॉइंट फोर इंच की एमोलेड डिस्प्ले होने वाली है, जो ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आ सकता है। इसमें प्रोसेसर डायमेंसिटी 900 हो सकता है। और बैटरी की बात करें तो इसमें पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी होने की संभावना है। यह लगभग अट्ठारह से बाईस हज़ार के रेंज में लॉन्च हो सकता है। आगे देखते हैं कि यह किस प्राइस पॉइंट पे लॉन्च होगा। अगला खबर निकल के आया Xiaomi की तरफ से। Xiaomi eleven i hyper charge यह मोबाइल जनवरी के फर्स्ट वीक में लॉन्च हो सकता है। इसके लीक्स और रूमर्स बहुत पहले से आ रहे हैं। इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यह एमोलेड डिस्प्ले के साथ आ सकता है। इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें MediaTek Dimensity nine hundred twenty five G processor आ सकता है, जो बहुत पावरफुल प्रोसेसर है। अब इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी हो सकता है। कैमरा सेटअप इसका कंफर्म नहीं है। ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आ भी सकता है और क्वाड कैमरा सेटअप के साथ भी आ सकता है। यह जनवरी के फर्स्ट वीक में लॉन्च हो सकता है। उम्मीद जताया जा रहा है कि यह लगभग बीस इक्कीस हज़ार के प्राइस में लॉन्च होगा। अगला लीक से realme की तरफ से आ रहा है। Realme भी पीछे नहीं हटने वाला। यह दो smartphone लॉन्च कर सकता है। पहला है realme 9 और दूसरा realme 9i। इसकी स्पेसिफिकेशन अभी पूरी तरह सामने नहीं आया है, लेकिन उम्मीद जताया जा रहा है पाँच हज़ार एम एच बैटरी और सुपर एमोलेड डिस्प्ले इसमें होने वाला है, जो जनवरी के एंड तक लॉन्च हो सकता है। अगला खबर आ रहा है iQOO की तरफ से। iQOO के दो smartphone लॉन्च हो सकते हैं, iQOO 9 और iQOO 9 Pro, जो कि यह एक गेमिंग फ़ोन होता है जो हम सभी लोग जानते हैं।
iQOO के फ़ोन बहुत अच्छे होते हैं, खासकर गेमिंग के लिए। ये फ़ोन्स लगभग जनवरी के एंड तक लॉन्च होंगे। अभी हमने upcoming mobile phone के बारे में बताया जो जनवरी के एंड तक सभी फ़ोन उम्मीद है कि लॉन्च हो सकते हैं। लेकिन जो लीक्स निकल के आए उनके हिसाब से मालूम होता है कि बहुत ही ज़बरदस्त जनवरी 2022 होने वाला है, क्योंकि जनवरी 2022 में बहुत ज़बरदस्त mobile phone लॉन्च होने वाले हैं।